नमस्कार दोस्तों, मैं uday lad फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी के चहीते चैनल INDIAN murgi palan में। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, दुनिया का जो सबसे बेहतरीन व्यवसाय है मुर्गी पालन, और इस व्यवसाय के बारे में आपका जो मुख्य सवाल आ रहा था कि यहां पर मुर्गी पालन की शुरुआत कहां से करें, तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको जो जानकारी ये बेसिक नॉलेज दूंगा कि मुर्गी पालन की व्यवसाय कहां से करे, कब करे, कैसे करे, आपके मन में आने वाले हर सवाल का जवाब आप आज आपको मिलेगा। लेकिन इसके लिए आपको यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देखना होगा, तो ही आप यहां पर मुर्गी पालन की ए से लेकर जेड तक जानकारी ले सकते हैं। और खुद मैं uday lad और INDIAN murgi palan यह यूट्यूब चैनल आपकी सेवा में सदैव यहां पर दोस्तों हाजिर है। आपको सहायता होने के लिए यह वीडियो अंत तक देखना है। वीडियो अगर पसंद आए दोस्तों तो इस वीडियो को जरूर एक लाइक कर दीजिए और ज्यादा से ज्यादा जरूरतमंद दोस्तों तक यह वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, आपके पास जो जो साधन हो वहां पर आप इस वीडियो की लिंक शेयर कर सकते हो। और साथ ही में दोस्तों आज मैं आपके सामने ज्ञान बांटता हूं, लेकिन आपकी भी जिम्मेवारी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है। आप भी भारत के नागरिक हैं दोस्तों, इसलिए आपको भी यह वीडियो हर मेरे दोस्त को शेयर करना है, क्योंकि दोस्तों इस लॉकडाउन का ये जो समय है दोस्तों सबसे कठिन समय है, और इसमें दोस्तों यहाँ पर आपका एक वीडियो शेयर करना दोस्तों किसी की भी जिंदगी बदल सकता है और उसकी यहाँ पर होने वाली छोटी-छोटी गलतियां भी दोस्तों सुधार सकता है। और यह हो सकता है दोस्तों आपके एक शेयर से, और शेयर को वैसे कोई भी खर्चा नहीं लगता है। और रही बात दोस्तों यहां पर सब्सक्राइब करने की, तो अगला वीडियो देखने के लिए आपको इतना ही करना है कि वीडियो की दाईं तरफ निचली साइड को आना है, वहां पर एक लाल निशान दिखेगा सब्सक्राइब का, उसको टच कर लेना दोस्तों। उसके बाद उसका कलर चेंज हो जाएगा और बगल में आ जाएंगी ये घंटी, उस घंटी को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को अगर आप ऑन करते हैं दोस्तों तो आने वाला हर वीडियो आपको वहां पर जरूर देखने को मिलेगा। और मिलने वाला वीडियो दोस्तों आपके ज्ञान में बढ़ोतरी कर सकता है, और बढ़ने वाला ज्ञान दोस्तों आपका व्यवसाय दिन ब दिन वो वहां पर दोस्तों डेवलपमेंट की राह पर ले जा सकता है। कमेंट सेक्शन में आपकी आपत्ति, शिकायत, समस्या जो कुछ है दोस्तों बेझिझक भेजिए। आपका यह भाई वहां पर कमेंट्स में तो रिप्लाई नहीं दे सकता क्योंकि समय का यहां पर दोस्तों समस्या है, और इसका जो जवाब है दोस्तों अगले वीडियो के साथ दिया जाएगा। और इसलिए दोस्तों आपको सिर्फ क्या करना है कि सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर लेना है, तो ही दोस्तों आपका अगला वीडियो और साथ ही में आपको आपका जवाब मिल जाएगा। तो दोस्तों देसी मुर्गी पालन दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय तो है, लेकिन देसी मुर्गी पालन या कौन से भी मुर्गी पालन की शुरुआत करते हुए कौन सी बातों को यहां पर हमें ध्यान में लेना पड़ेगा कि जिससे हमारा एक भी परसेंट वहां पर लॉस ना हो। तो दोस्तों आज आपको एक एक बारीक जानकारी दूंगा, लेकिन वीडियो अंत तक देखने के बाद।
तो देखो दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट पहली चीज है प्लानिंग। दोस्तों जब व्यवसाय का हम यहां पर टोटली प्लान बनाते हैं तो ही सफल हो पाते हैं। अगर आपको सफल मुर्गी पालक बनना है, अगर आपको हजारों में और लाखों में यहां पर मुनाफा कमाना है दोस्तों, तो थोड़ी आपको यहां पर प्लानिंग तो करनी पड़ेगी। आपके लिए प्लानिंग ऐसी हो कि व्यवसाय की शुरुआत कब करे, कैसे करे, कहां करे, कौन सी जगह हमारे लिए उचित है, साथ ही में यहां पर इंक्यूबेटर का इस्तेमाल करे या ना करे, यहां पर मार्केट कैसी है, यह सभी बात में बातें ध्यान में रखने के बाद ही आप यहां पर व्यवसाय का चुनाव करिए। और व्यवसाय का चुनाव अगर आपने सभी बातें ध्यान में रखने के बाद किया दोस्तों, तो आपको वहां पर फिर से सोचना नहीं पड़ेगा। इसलिए दोस्तों आधे मन से आधे ज्ञान से व्यवसाय की शुरुआत मत कीजिए। वही व्यवसाय सफल हो सकता है दोस्तों कि जिसमें टोटल प्लानिंग हो, और प्लानिंग वाला व्यवसाय कभी भी असफल नहीं हो सकता है दोस्तों। इसलिए सफल मुर्गी पालक जो है दोस्तों, टोटल हमारे फार्म की जो है दोस्तों यहाँ पर एक ना एक बारीक जानकारी रखेगा और प्लानिंग करेगा। तो दोस्तों पहला यहाँ पर सबसे बड़ा जो पॉइंट है दोस्तों कि आप पहले प्लान बनाइए और उसके बाद ही व्यवसाय की शुरुआत कीजिए। बड़े से बड़े जो इमारत खड़ी होती है दोस्तों कि जैसे बुर्ज खलीफा दुनिया की सबसे बड़ी जो है दोस्तों यह इमारत है, लेकिन यह इमारत खड़ी होने के लिए कुछ किया क्या नहीं दोस्तों, तो पहले प्लानिंग हुई, प्लान बना इंजीनियर का, और उसके बाद इतनी बड़ी दुनिया के सबसे बड़ी बिल्डिंग बन गई। तो इसलिए दोस्तों कोई भी अगर हमें वहां पर बात करनी हो तो उसकी प्लानिंग होनी चाहिए, और बिना प्लानिंग के व्यवसाय करेंगे दोस्तों तो वह व्यवसाय चार आठ महीने के बाद सौ प्रतिशत बंद होने की कगार पर भी आ सकता है। दूसरा पॉइंट दोस्तों जो है दोस्तों, दूसरा पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट है कि जगह की निश्चिति। दोस्तों आपको व्यवसाय कहां करना है, गांव, देहात, शहर, बड़ा शहर, नगर निगम, महानगर निगम, यहां पर आपको पहले सोचना है कि मेरी जगह कहां पर है, मेरी जगह कितनी है, इस जगह में कितना मुर्गी पालन हो सकता है। क्योंकि दोस्तों कुछ भी हो बिना जगह के तो आप कुछ कर नहीं सकते, क्योंकि आप अगर बड़ी सिटी में है जैसे कि बंबई मान लो, उसके बाद दिल्ली मान लो, उसके बाद चेन्नई में हो, कोलकाता में हो, या कौन सी भी बड़ी सिटी में, क्या व्यवसाय कर सकेंगे आप उतने यहाँ पर? क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जगह की बहुत कमी है दोस्तों, और ऐसी जगह में आपको सोचना है कि हमारे यहाँ अगर मार्केट भी हो तो व्यवसाय के लिए जगह तो चाहिए। पहले जगह की निश्चिति कीजिए, आपको कितनी जगह पर्याप्त है सोच लीजिए, और सोचते हुए दो चार महीने का मत सोचिए। हर मुर्गी पालक यही गलती करता है कि वो ज्यादा से ज्यादा चार छह महीने के बाद सोचता है। दोस्तों सोच बड़ी रखो, अगर आप मेहनती हो, आपके पास मेहनत करने की तैयारी हो दोस्तों, तो कम से कम पांच साल, आठ साल, दस साल का सोचिए तो ही आप सफल हो सकेंगे।
नहीं तो आपने सोचा 50 मुर्गियों का फार्म बना लिया, आगे 500 का, दोस्तों आप असफल होंगे, नहीं तो आपको बहुत दिक्कत वहां पर आ सकती। इसलिए पहले जगह का चुनाव करो, कितनी जगह मिलती है, और उसके बाद प्लान बनाओ और उसके हिसाब से टोटल टोटल दोस्तों वहां पर दो जो बात है उसको यहां पर फॉलो करो। उसके बाद दोस्तों तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है देसी मुर्गी का चुनाव। दोस्तों कई सारे फोन आते, हर दिन आते, हर वक्त आते कि सर हमारे यहाँ चूजे नहीं मिल रहे, आप मुर्गी दिला देंगे क्या? दोस्तों एक बात बोलता हूँ, सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों कि आपको जो फार्म करना है ना, तो वो फार्म ऐसा बनाइए कि वह फार्म दुनिया देखती रहे। और दोस्तों आप यहाँ पर मुनाफे के लिए अगर करते बैठेंगे तो आपका फार्म डेवलप नहीं होगा। आपको देखना है कि देसी मुर्गी असल में वह है या नहीं, नहीं तो आप देसी कह के सेमी देसी, यानी जिसे सेमी देसी मुर्गी पालन का व्यवसाय, इसमें डबल एफ जी होता है, उसके बाद आर I R, ये प्योर देसी मुर्गी नहीं है दोस्तों। गांव देहात में मिलने वाली, घूमने वाली, खुद चूजे निकालने वाली मुर्गी को देसी मुर्गी कहा जाता है। उसकी डिमांड इतनी है दोस्तों कि कहीं 10, कहीं 15, कहीं 20 तो कहीं 30 30 रुपए तक भी उसका अंडा मिल नहीं पाता है। उस वैरायटी को देसी बोला जाता है दोस्तों। इसलिए दोस्तों आपको यहाँ पर 10-20 रुपए से अगर महंगा भी चूजा मिले कोई दिक्कत नहीं, लेकिन चूजा लेते हुए आपको इतनी सावधानी बरतनी है कि चूजा देने वाला आपको 100% देसी माल दे, क्योंकि यही आपकी मदर बैच है और मदर बैच एक बार खराब हो गई दोस्तों, यानी बीज जो बोया अगर वही खराब निकला दोस्तों तो फसल की एक्सपेक्टेशन नहीं कर सकते। इसलिए आपको बीज जो बोना है, मदर बैच जो बनानी है दोस्तों, आपको मदर बैच बनाने के लिए थोड़ी कठिनाई आएंगी, थोड़ा पैसा एक्स्ट्रा जाएगा, लेकिन दोस्तों यही तो है, 2 रुपए एक्स्ट्रा डालोगे तो 4 रुपए एक्स्ट्रा कमा सकोगे, और जो 2 रुपए एक्स्ट्रा डालने में हिचकिचाता नहीं है वही दोस्तों 4 रुपए एक्स्ट्रा कमा सकता है। इसलिए दोस्तों देसी मुर्गी के ब्रीड में कॉम्प्रोमाइज मत करो। इसलिए आपको बोलता हूं कि आप मुर्गी से शुरुआत करिए, चूजे किसी के भी समझ में नहीं आ सकते, और जब समझ में आएंगे 6 महीने के बाद दोस्तों, तब तक समय वहां पर निकल गया होगा और आपका जो है दोस्तों टोटल कॉन्फिडेंस लूज आउट होगा। इसलिए मुर्गी मुर्गियों से ही शुरुआत करिए मुर्गी पालन की, लेकिन देसी ब्रीड का चुनाव कीजिए, क्योंकि दोस्तों आज देसी की डिमांड इतनी है, इतनी है दोस्तों कि सप्लाई करने वाले यहाँ पर 100% भी बढ़ गए तो कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकता, इतनी बड़ी मार्केट है दोस्तों। तो यहाँ पर चुनाव पहले देसी मुर्गी का करिए और उसके बाद ही यहाँ पर फार्म बनाइए। उसके बाद दोस्तों चौथा पॉइंट, शेड की मैनेजमेंट। दोस्तों हमारे भारतवर्ष की पूरी बात करेंगे तो हमारे भारतवर्ष में जो यहाँ पर माहौल है टोटल दोस्तों सीजन है, उसमें सबसे महत्व जो इंपॉर्टेंट सीजन है क्या है दोस्तों, बरसात का रहता है, सर्दी का रहता है और गर्मियों का।
ऐसे सीजन में दोस्तों ऐसा मजबूत शेड बनाइए कि जिसमें सर्दी हो, बरसात हो, गर्मी हो, बदलने वाले हर मौसम में वह शेड हमारी मुर्गी की सुरक्षा कर सके। क्योंकि दोस्तों अगर हमने यहाँ पर शेड आधा कच्चा बनाया, पूरा पक्का ना बनाया, तो दोस्तों यही शेड आपको आगे चल के दगा दे सकता है और आपके मुर्गियों का बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है दोस्तों। इसलिए मेरा कोई भी भाई, भाई सभी बातें कर लेगा, लेकिन शेड मजबूत बनाता नहीं है दोस्तों। कमजोर शेड आने वाली आफत को यहाँ पर दोस्तों इन्विटेशन दे, देने वाला हो सकता है। इसलिए इतना ही बताता हूं, मैंने शेड का अलग से वीडियो बनाया, वह भी वीडियो गैलरी में जाके देखिए कि शेड ऐसा बनाइए जो शेड सर्दी के मौसम में, वहां पर गर्मी के मौसम में, बरसात के मौसम में मुर्गियों की सुरक्षा कर सके, और ऐसा शेड बनाए कि जिसमें आने वाले जो कुछ बिल्ली हो, बिल्ला, यानी कौन सी भी जो वहां पर टोटल दोस्तों एनिमल हो, बर्ड हो, जो कि हमारे मुर्गियों को वहां पर तकलीफ पहुंचा सके, इनसे बचाने के हिसाब से शेड बनाओ दोस्तों, 100% आप सफल रहोगे। और शेड दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा लोहे का बनाने का सोचो, क्योंकि 15-20 साल के बाद शेड अगर ख़राब भी हो गया तो जाते जाते लोहा भी आपको दोस्तों जो आज रकम मिला है उससे दुगने रेट में वहां पर बिक सकता है। इसलिए दोस्तों ऐसी इन्वेस्टमेंट करो कि जो जाते जाते आपको जो है डबल मुनाफा वहां पर देकर जा सके। उसके बाद दोस्तों जो अगला पॉइंट है दोस्तों, पॉइंट नंबर फाइव, फीड दोस्तों। फीड सबसे इंपॉर्टेंट चीज है दोस्तों। फीड जब तक जीरो बजट नहीं हो जाता होता तब तक यहाँ पर आप कमा नहीं सकते, क्योंकि दोस्तों आपने लेयर फार्म बड़े बड़े देखे, आपने आर I R देखा, डबल एफ जी देखा, आपने बहुत से फार्म देखे, बॉयलर का भी देखा, लेकिन दोस्तों यह फार्म सफल है। लेकिन दोस्तों अगर आप इनको हाफ पैक कर दे या फुल पैक कर दे, यानी कि इन्हें अगर फ्री रेंज में नहीं संभालेंगे दोस्तों, दुनिया का कोई भी व्यवसाय आपको मन चाहा लाभ नहीं पहुंचा सकता। लेकिन देसी मुर्गी बाहर कहीं भी खाती है, कहीं भी रहती है, और उसके साथ दोस्तों सहजन का पौधा, अमरूद का पौधा, यहाँ पर अलग से जो दोस्तों पपीते का पौधा लगा दे दोस्तों, तो हमको वहां पर आम के आम और गुठलियों के दाम मिलेंगे, यानी ऊपर भी कमाई होगी और नीचे भी उनका खाना उनको मिल जाएगा और छाव भी वहां पर उत्पन्न हो जाएगी दोस्तों, जिससे हमारे फार्म की बढ़ोतरी दिन दुगनी रात चौगुनी हो सकती है। लेकिन दोस्तों एक बात बोलता हूं, जब तक जीरो बजट फीड में आप गोबर का खाद, लेंडी का खाद, उसमें केचुए नहीं छोड़ेंगे, जब तक आप वहां पर हाइड्रोपोनिक अजोला बीएसएफ की ट्रेनिंग लेकर उसको स्टार्ट नहीं करेंगे दोस्तों, आप एक सफल मुर्गी पालक कभी भी नहीं बन सकते दोस्तों। क्योंकि लेयर का फीड का इस्तेमाल 10 से 20 ग्राम करना है, बाकी आपको गेहूं, चावल, मकई, बाजरा आदि का इस्तेमाल करना है दोस्तों। और साथ ही में वहां पर आपको अजोला, बीएसएफ, हाइड्रोपोनिक, सहजन का पौधा, अमरूद के पौधा, इनसे मिलने वाला केचुए, अस्सी प्रतिशत तक फीड ऐसे ही एडजस्ट करना है। और मैंने दोस्तों एक वीडियो में पिछले हफ्ते अगर आया होगा दोस्तों, आपने देखा नहीं होगा तो देख लीजिए कि एक ही रुपए में एक मुर्गी का एक, एक मुर्गी का जो टोटल दिन का खर्चा एक रुपए में कैसे एडजस्ट किया जाता है फीड का। अगर आप इसमें सफल हुए दोस्तों तो मुझे एक बात बताइए, अगर मुर्गी आपकी मर नहीं गई यानी कि उस पर कोई भी बीमारी नहीं आई और खाने का खर्चा जीरो रहा, जीरो हो गया दोस्तों, तो देसी मुर्गी को और क्या लगता क्या है, टोटल आपका मुनाफा ही मुनाफा होगा। लेकिन जीरो बजट फीड में फ्री रेंज संभालना सीखिए। मैं आपकी मदद करने के लिए तैयार हूं, लेकिन आपको खुद की ही मदद करनी है दोस्तों, इतना समझ लीजिए। उसके बाद का जो पॉइंट है दोस्तों, पॉइंट नंबर फाइव यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट और है दोस्तों कि मुर्गियों पर आने वाली बीमारी और टीकाकरण। दोस्तों मुर्गियों पर आने वाली बीमारियां कौन सी है? रानीखेत है, माटा बीमारी है, सीआरडी है, कोराइजा है, डायरिया है। इन सभी बीमारियों के लक्षण आने से पहले क्या किया जाए, आने के बाद क्या किया जाए। इकतीस दिसंबर, इकतीस मई, तीस सितंबर, ये मौसम से पहले बदलने वाली तीन तारीखें अगर याद रखेंगे और आर्टोबिस्टेटन इंट्रामास इंजेक्शन दे देंगे दोस्तों तो आपकी तकलीफ तकलीफ तो वही दूर हो जाएंगी। और साथ ही में दोस्तों अगर इसके साथ और एक बात करेंगे कि यहाँ पर आप समझ कर लीजिए कि चूजे अगर आपके पास इंक्यूबेटर के मा, माफिक वहाँ पर तैयार होते हैं दोस्तों तो पहले दिन गुड़ पानी, दूसरे तीसरे दिन नियोडेक, चौथे पांचवें दिन ब्रोटान, छठवें दिन लासोटा, सातवें आठवें दिन वाइमेरॉल, नौवां दिन गैप देना है, दसवें दिन वहाँ पर आपको calcium B complex twelve D three, वह ग्यारहवा दिन आपको फिर गैप देना है, बारहवें दिन आपको गंबोरा वैक्सीनेशन करना है, अठारहवें दिन लासोटा फिर से आपको बूस्टर डोज देना है, चौबीसवें दिन गंबोरा बूस्टर डोज और अड़तालीसवें दिन आपको वहां पर लासोटा बूस्टर डोज देना है। इतना अगर करेंगे दोस्तों तो मुझे बताएं, अगर आपको ये सभी बातें मुंह जबानी याद रहेंगी दोस्तों तो आप मुझे एक बात बताएं, क्या असफल रहेंगे? अगर आपके फार्म में अस्वच्छता हो दोस्तों तो क्या आपके फार्म की हर नस्ल की जो मुर्गी है, मुर्गा है, अंडा बिकेगा? सौ प्रतिशत नहीं। इसलिए दोस्तों बीमारी की जो मूलतः जानकारी लीजिए, बीमारी कैसे आती है वो समझिए, बीमारी ना आए इसलिए कोशिश कीजिए। और फार्म दोस्तों लेकिन वहां पर टोटली क्लीन और स्वच्छ रखिए तो ही दोस्तों आपके फार्म में कस्टमर आएंगे और आपका फार्म का मुर्गी हो, मुर्गा हो, अंडा हो दोस्तों जो भाव है उससे महंगा बिकेगा। जब तक आप बीमारी आने के कारण बीमारी कैसे उसको इलाज किया जाए ये नहीं समझ सकेंगे दोस्तों, तब तक आप सफल नहीं हो सकोगे। और यह दोस्तों सभी बातें एक्सपीरियंस से आ जाएंगे, और नहीं तो दोस्तों INDIAN murgi palan पर एक एक बात का स्पेसिफिक वीडियो जानकारी लेते रहिए। और छठवां और आखिरी का यहाँ पर पॉइंट दोस्तों, मार्केटिंग। दोस्तों आपके एरिया में आप तो वहां पर एक बात सोच सकते हैं कि आदमी सबको झुटला सकता है लेकिन खुद को नहीं। आपके एरिया में कौन से मुर्गी का अंडा क्या रेट में जाता है, डिमांड देखिए, सप्लाई देखिए, कितने फार्म है, लेने वाले कितने, देने वाले कितने, पूरी जानकारी इकट्ठा कीजिए, फिर टोटली कैलकुलेशन कीजिए और उसके बाद फार्म डेवलपमेंट कीजिए। दोस्तों कुछ भी कर सकते हैं लेकिन मार्केट वहां पर हाईजैक करने हमें आना चाहिए। और साथ ही में दोस्तों अगर आपको माल बनाना आता है और मार्केटिंग नहीं आती है दोस्तों तो आप असफल हो गए।
इसलिए दोस्तों मार्केट की जानकारी पूरी लीजिए और उसके बाद यहाँ पर टोटल प्रोडक्ट तैयार करके बेचिए। लेकिन एक बात बोलता हूँ कि देसी मुर्गी की मार्केट कल भी थी, आज भी है और आगे भी रहेगी। जब आपका फार्म सेटअप हो जाएगा दोस्तों, ऑनलाइन ऑफलाइन हर रोज ऐड करते रहिए। मेरे पास इतनी मुर्गियां, इतने अंडे, छः महीनों के बाद दोस्तों आपकी जब मुर्गी मुर्गा अंडा बन के रेडी हो जाएगा ना, तो यही व्हाट्सअप, यही गूगल, यही यूट्यूब, यही फेसबुक, यही इंस्टाग्राम, यही स्नैपचैट दोस्तों आपको दिन दुगनी रात चौगुनी भी बिक्री करके दे सकता है, बशर्ते सोशल मीडिया का इस्तेमाल हमें करना आना चाहिए। तो इसलिए दोस्तों ऑफलाइन ऑनलाइन में मार्केट बनाइए और एक ब्रांड बनाइए, और बनाने के बाद दोस्तों उस ब्रांड को कभी भी खराब मत होने दिए। दो चार रुपए का मुनाफा इधर या उधर, लेकिन खुद का ब्रांड कभी भी खराब मत कीजिए दोस्तों। अगर ऐसे चलोगे दोस्तों तो आने वाले समय में आप बहुत बड़ी मिसाल बन सकते हो। रही बात दोस्तों इंक्यूबेटर की, तो इंक्यूबेटर लेने के लिए जो नंबर है दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, लेकिन इसमें सिर्फ इंक्यूबेटर की खरीदी एवं बिक्री होती है दोस्तों। चूज़ों की बिक्री आपको यहाँ से तीन चार महीनों के बाद ही शुरू हो सकती है दोस्तों, क्योंकि अभी आपत्ति है, समस्या है कि हमारे यहाँ पर बहुत बड़ी यहाँ पर जो मार्केट है दोस्तों, इसलिए हम सेल आउट नहीं कर सकते दोस्तों। तो यह पूरा वीडियो आपको कैसा लगा और ये टोटल प्लानिंग अच्छी लगी होगी दोस्तों, कृपया इस वीडियो को यहाँ पर जाते जाते लाइक कीजिए। पसंद आया होगा तो दोस्तों लाइक करने के बाद इस वीडियो को शेयर कीजिए। शेयर करने के लिए personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram का भी इस्तेमाल कीजिए और कमेंट सेक्शन में आपके कमेंट भेजते रहिए। आने वाले हर कमेंट्स का जवाब अगले वीडियो के साथ आपको दिया जाएगा। और रहा होगा सब्सक्राइब दोस्तों, तो वीडियो की दाईं तरफ निचली साइड को आ जाइए, वहां पर दिखेगा आपको एक लाल निशान, और इस लाल निशान को टच करने के बाद जो बगल में घंटी आती है दोस्तों, उस घंटी को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को अगर ऑन कर देंगे तो आने वाला हर वीडियो दोस्तों आपको वहां पर देखने को मिल सकता है और मिलने वाला वीडियो आपके ज्ञान में बढ़ोतरी भी कर सकता है। तो दोस्तों ऐसे एक नए वीडियो के साथ मैं आपका दोस्त uday lad आपके चहेते चैनल INDIAN murgi palan में मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का तहे दिल से बहुत बहुत आभार।